नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपका Let's Crack UPSC CSE Hindi के इस प्लेटफॉर्म पे। मैं हूं आपके साथ डॉक्टर ख्याति। आपके साथ आज की क्लास की शुरुआत करें इसके पहले कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं। देखिए, ये स्लाइड मेरे बारे में है। Unacademy की बात करें तो हर साल तीन में से एक सिलेक्शन, एक स्टूडेंट का सिलेक्शन Unacademy के प्लेटफॉर्म पे होता आया है। 1.5 एक्सटेंशन बोनांजा ऑफर चल रहा है, जहाँ पे 12 मंथ के साथ सिक्स मंथ, अठारह महीने के साथ नौ महीने और चौबीस महीने के साथ बारह महीने फ्री दिए जा रहे हैं। और ये जो ऑफर है वो ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जून को एंड हो रहा है। अभ्यर्थी से अधिकारी तक का सफ़र, जिसमें यदि आप इंटरव्यू की भी चुनौती को पार कर ले जाते हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट फी रिफंड की जाएगी। मेंस क्वालिटी एनरिचमेंट प्रोग्राम है, जिसमें सोलह सेक्शन और चार फुल लेंथ टेस्ट होंगे। इसके थ्रू आप अपने मेंस के आंसर राइटिंग को और अच्छा इम्प्रूव कर सकते हैं। ये अठारह जून से है। इसके अलावा कुछ आ, ये आपका बैच है all star and foundation batch for UPSC CSE दो हज़ार चौबीस पच्चीस के लिए। आ, ये जो है बैच आपका 2022 से सॉरी दो आ, मतलब जून 2022 से स्टार्ट हो रहा है। अगर आप इसमें एडमिशन लेना चाहें तो आप इसमें M K live refer code का यूज़ करें। लक्ष्य बैच है जिसकी शुरुआत 22 जून से होगी, ठीक है। इसमें भी एडमिशन के लिए आप M K live refer code का यूज़ करें। ये कुछ ऑप्शनल बैचेज हैं, mathematics, agriculture, sociology, P S I R, again some optional batches.
प्रधानमंत्री सीरीज पे हम और आप बात कर रहे थे और अब तक हमने पंडित जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री, इंदिरा गांधी, मोरारजी देसाई, चौधरी चरण सिंह जी तक की जो है बातें कर ली थी। आज की क्लास में हम और आप बात करेंगे हमारे देश के अगले प्रधानमंत्री rajiv gandhi के बारे में। यदि क्रमवार तरीके से देखें तो पहले जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री बनते हैं और उन्नीस सौ चौंसठ में उनके देहावसान के बाद गुलजारी लाल नंदा कुछ समय के लिए कार्यवाहक प्रधानमंत्री थे। फिर आ, कहा जाता है कि हम लोगों ने डिस्कस भी किया था कि के कामराज मध्यस्थता करते हैं और उसके बाद लाल बहादुर शास्त्री, उनकी भी असामयिक मृत्यु और उनके बाद बनते हैं लाल बहादुर शास्त्री के बाद आपको पता है इंदिरा गांधी देश के प्रधानमंत्री बनती हैं। इंदिरा गांधी के देश के प्रधानमंत्री बनने का एक लंबा इतिहास रहा और उन्नीस सौ सतहत्तर में आपातकाल के बाद एक गैर कांग्रेसी सरकार मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री बनते हैं। मोरारजी देसाई को समर्थन दे रहे थे चौधरी चरण सिंह। उनके समर्थन लेते ही मोरारजी देसाई ने अपना इस्तीफा दे दिया और भारत के प्रधानमंत्री बनते हैं चौधरी चरण सिंह। और उनके बारे में हम लोगों ने ये चर्चा की थी कि वो एक ऐसे पीएम बने जिन्होंने कभी सदन को एक्चुअल में फेस ही नहीं किया। इसके बाद फिर से राजनीतिक पटल पे उदय होता है कांग्रेस की नेता इंदिरा गांधी का, वो फिर से पीएम रहती हैं और अपने उस शासन के दौरान जो उनका 80 से चौरासी तक का शासन रहा उस समय उसी समय उन्होंने blue star, operation blue star नाम का मूवमेंट चलाया, या कह लीजिए जो खालिस्तान विद्रोह या पंजाब में जो ऑपरेशन ब्लू स्टार चला, उसके बाद जब उनकी हत्या हो जाती है तो फिर कांग्रेस पार्टी में जो नेतृत्व है वो देखते हैं rajiv gandhi, और फिर चुनाव होते हैं और वो चुन के आते हैं भारत के प्रधानमंत्री। तो आज की पीएम सीरीज में बात करते हैं rajiv gandhi की, उनके लिए गए फैसलों पर आ, बात करते हैं और देखते हैं कि कैसे उन्होंने फिर भारत को आगे बढ़ाया। अभी तक की भारत की यात्रा हम जहां तक पहुंचे हैं, भारत ने पंचवर्षीय योजनाएं भी देख ली हैं, भारत ने परमाणु परीक्षण भी देख लिया है, भारत के विदेशी रिश्ते भी बनने लग गए हैं, आ, कहीं ना कहीं चीन और पाकिस्तान से युद्ध भी देख लिया, बांग्लादेश भी बना दिया है, राइट। इसके साथ साथ ताशकंद समझौता भी हम और आप यानी भारत ने अब तक देख लिया है। राजनीति के का जो एक कह लीजिए राजनीति का मुखर राजनीति का दौर भी देख लिया, आपातकाल भी देख लिया, यानी अप्स एंड डाउन से भरा हुआ फेज और अगली एंट्री rajiv gandhi की। अब इनके बारे में भी बात शुरू करें तो ज़रा पहले शुरू से चलते हैं इनके प्रारंभिक जीवन से कि कैसे कैसे ये आगे बढ़ रहे हैं, कब इनका राजनीति में आना हुआ, क्या प्रारंभ से ही राजनीति में आना चाहते थे, राजनीति के आने के बाद फिर इन्होंने क्या क्या भारत में सुधार किए और क्या वो सुधार है जिसको हम और आप आज तक देखते चले आ रहे हैं। ठीक है, तो जरा शुरुआत करते हैं कि इनके जन्म से। इनका जन्म जो है 20 अगस्त को हुआ था। इंदिरा गांधी के बड़े बेटे थे, इंदिरा गांधी और फिरोज गांधी के दो बेटे हुए हैं, एक संजय गांधी और एक rajiv gandhi. तो rajiv gandhi बड़े बेटे थे इंदिरा गांधी के। 1944 में इनका जन्म हुआ था। आ, इसके बाद इन्होंने जो अपनी जो प्रारंभिक शिक्षा वगैरह है वो शिव निकेतन स्कूल में ली, शर्मीले स्वभाव के थे और इसके बाद इन्होंने विल्हम बॉयज स्कूल देहरादून में शिक्षा वगैरह ली। फिर ये अपनी आगे की पढ़ाई लंदन में करते हैं और उन्नीस सौ छियासठ में लंदन से ही जब ये भारत आते हैं तो उन्नीस सौ छियासठ में जब rajiv gandhi का इंडिया वापस आना हुआ तो उस समय इनकी माँ जो श्रीमती इंदिरा गांधी हैं वो देश की प्रधानमंत्री हो चुकी थी, राइट। तो उस समय जब ये भारत आते हैं तो जो राजनीतिक जानकार लोग हैं उनका ऐसा कहना है कि rajiv gandhi की राजनीति में कोई विशेष दिलचस्पी, कोई विशेष रुचि नहीं थी, राइट। तो आने के बाद फिर उन्होंने फ्लाइंग क्लब के ये सदस्य बनते हैं और एयर इंडिया, इंडियन एयरलाइंस में एक्चुअली ये पायलट के रूप में काम करते थे, ठीक है। और वहीं अगर बात करें संजय गांधी की तो हमने इंदिरा गांधी का जब सेशन लिया था तो हम लोगों ने चर्चा की थी कि आपातकाल के दौरान संजय गांधी का रोल कैसा रहा, या जब पंजाब मूवमेंट हुए तो संजय गांधी का रोल कैसा रहा। मतलब वो कहीं ना कहीं एक्टिव पॉलिटिक्स में थे। लेकिन वहीं rajiv gandhi की बात करें तो पॉलिटिक्स में इनका कोई विशेष दिलचस्पी नहीं थी। एयर इंडिया में ये जो है पायलट के रूप में काम करते थे। उन्नीस सौ अड़सठ में इनका विवाह होता है एडविज एंटोनियो एल्बिना से, जिनका अभी हम और आप सोनिया गांधी के नाम से जानते हैं। तो उन्नीस सौ अड़सठ में इनकी शादी होती है। उन्नीस सौ सत्तर में राहुल गांधी का जन्म और उन्नीस सौ इकहत्तर में फिर प्रियंका गांधी का जन्म, यानी इनके दो बच्चे, सॉरी इस इकहत्तर नहीं बहत्तर में एक्चुअली दो संतान, एक पुत्र और एक पुत्री। तो ये एक इनका आ, कह लीजिए फैमिली बैकग्राउंड किस तरीके का था, इसके बारे में हमने समझा कि छाछठ में ये भारत आते हैं, पायलट बनते हैं। इसके अलावा उन्नीस सौ सत्तर में इन्होंने एज एन पायलट काम करना शुरू किया। बहत्तर में जो है, सॉरी हाँ, उन्नीस सौ अड़सठ में इनकी शादी हो रही है और सत्तर और बहत्तर में इनकी संतानें हो रही हैं। अभी तक इनका राजनीति में कोई प्रवेश नहीं है। अब हुआ ये कि जो इंदिरा गांधी का पहला दौर था, हम लोगों ने देखा था कि उन्नीस सौ छियासठ से वो प्रधानमंत्री रहती हैं। 1977 में आपातकाल लग जाता है और आपातकाल लगने के बाद ऐसा माना जा रहा था, मतलब इंदिरा गांधी के जो सलाहकार थे वो उनको बता रहे थे कि हो सकता है जो चुनावी पलड़ा अगर चुनाव इस समय होता है तो देश में जिस तरह का मूवमेंट है आपकी ही सरकार बनेगी, आप चुनाव जीत जाओगे। बट कुछ उल्टा हो जाता है। 1977 के चुनावों में इंदिरा गांधी की पार्टी जीत नहीं पाती और मोरारजी देसाई यानी जनता पार्टी की सरकार बनती है और जनता पार्टी की सरकार बनने के बाद मोरारजी देसाई भारत के प्रधानमंत्री बनते हैं। अब देसाई के प्रधानमंत्री बनने के बाद भी कुछ राजनीतिक उथल पुथल का दौर था। ये हमने ऑलरेडी चौधरी चरण सिंह की जो क्लासेस है, जो सेशन है, उसमें देखा हुआ है कि वो सारी चीज़ें क्या थी। यदि आपने प्रीवियस लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाके पहले शुरू से देखना शुरू करिए ताकि आप भारत के जो बनने की गाथा है इसको समझ पाएँ, ताकि आप पोस्ट इंडिपेंडेंस को अच्छे से ट्रैक कर पाएँ कि कैसे जो है भारत आगे की तरफ मूव कर रहा है। खैर, उसी समय जब उन्नीस सौ अस्सी के चुनाव होते हैं और 1980 में पुनः जब इंदिरा गांधी जीत के आती हैं, सरकार बनाती हैं, तो उस समय एक घटना घटती है और वह घटना ये थी कि एक हवाई करतब के दौरान जो संजय गांधी हैं उनकी मृत्यु हो जाती है। अब कहा जाता है कि संजय गांधी और इंदिरा, मतलब इंदिरा गांधी कहीं ना कहीं संजय गांधी से प्रभावित थी, या कह लीजिए संजय गांधी के साथ वो राजनीति में काम किया करती थी। इवन कुछ राजनीतिक विश्लेषक तो यहाँ तक कहते हैं कि संजय गांधी थोड़े ऑटोक्रेट हो गए थे और कहीं ना कहीं इंदिरा गांधी उन्हीं की बातें सारी मान रही थी। बहुत सारे राजनेताओं से संजय गांधी के मतभेद भी रहे, बहुत झगड़े भी सुनने में आए उस समय के न्यूज़पेपर्स को अगर देखें। खैर, संजय गांधी का डेथ डेथ हो जाती है। ऐसे में ऐसा होता है कि ऐसा लगने लगा था कि अब इंदिरा गांधी अकेली हो गई हैं। अब उसी समय जब संजय की मृत्यु हो जाती है तो जो उस समय के शंकराचार्य थे, बद्रीनाथ के शंकराचार्य थे स्वामी श्री स्वरूपानंद, स्वामी श्री स्वरूपानंद ने एक्चुअली राजीव से ये कहा कि अब उनको भारतीय राजनीति में प्रवेश लेना चाहिए। कहा जाता है कि rajiv gandhi ने रिप्लाई में कहा कि यदि मेरी माँ को ज़रूरत होगी तो डेफिनेटली मैं राजनीति में आऊँगा। इन्हीं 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 बीच में कांग्रेस पार्टी के कुछ सत्तर सदस्यों ने लिखित रूप में इंदिरा गांधी को ये कहा कि rajiv gandhi को पॉलिटिक्स में लाया जाए। अब इंदिरा गांधी से जब भी पूछा जाता था कि राजीव को पॉलिटिक्स में आना है या नहीं आना है, तो वो हमेशा यही कहा करती थी कि ये राजीव का अपना फैसला है कि उनको पॉलिटिक्स में आना है या नहीं आना है। बहरहाल कहा जाता है 4 मई 1981 को अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की बैठक हुई। अभी जो अखिल भारतीय कांग्रेस की कमेटी की जो बैठक है, ये एक्चुअल में ये अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी का जो मतलब जो विचार है वो जो वी राघवाचारी की समिट याद करिएगा मॉडर्न हिस्ट्री में थी, तभी से ये समिट चली आ रही है। तो खैर इस समिट इस समिट में, इस कमेटी में 4 मई 1981 को पहली बार ये कहा गया कि rajiv gandhi पॉलिटिक्स में, एक्टिव पॉलिटिक्स में, एक्टिव यानी सक्रिय राजनीति में अब एंटर कर रहे हैं।
तो जब ये एंटर करते हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि इनको चुनाव लड़ना होगा। तो उसी समय ये निर्णय लिया जाता है कि जो इनका निर्वाचन क्षेत्र होगा वो अमेठी होगा, तो अमेठी से ये चुनाव लड़ेंगे। उस समय अमेठी में लोक दल के नेता शरद पवार के अगेंस्ट rajiv gandhi चुनाव लड़ते हैं और शरद पवार की चुनाव के दौरान हार होती है और rajiv gandhi विजयी होते हैं। तो खास बात ये रही कि अमेठी से एक्चुअल में इनकी जो है शुरुआत हुई और शुरुआत होने के बाद ये वहीं से चुने गए लोक दल के जो उम्मीदवार हैं शरद यादव, उनको हरा के। अभी कुछ दिनों पहले आपने देखा होगा न्यूज़ में शरद यादव का पिछले साल जो है जब देहावसान हुआ था, राइट, तो उसी समय जो है rajiv gandhi जो है जीत के आते हैं अमेठी से। अब प्रधानमंत्री बनना इनका कैसे हुआ? कहा जाता है कि ऑपरेशन ब्लू स्टार के दौरान भारत में सिख लोगों को आ, मतलब सिख लोगों में इंदिरा गांधी को लेके बहुत रोष था, राइट। अब उस समय बहुत सारे मूवमेंट्स भी चल रहे थे और इंदिरा गांधी की क्लास याद कीजिएगा तो उसमें हमने देखा था कि जो उनके अपने ही अंगरक्षक थे सतवंत सिंह और बेअंत सिंह, सतवंत सिंह और बेअंत सिंह ने इनकी हत्या कर दी। सतवंत सिंह और बेअंत सिंह ने जब इंदिरा गांधी की हत्या कर दी तो उस समय जो हमारे माननीय राष्ट्रपति थे महामहिम ज्ञानी जैल सिंह और बूटा सिंह, सरदार बूटा सिंह, राष्ट्रपति जैल सिंह, इन सब लोगों ने rajiv gandhi से कहा कि अब उन्हें पार्टी की बागडोर और देश की बागडोर अपने हाथ में ले लेनी चाहिए। तो जैसे ही इंदिरा गांधी की मृत्यु होती है तो उसके बाद ये कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष बनते हैं। कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष बनने के बाद ये प्रधानमंत्री बनते हैं, मतलब कहा जाता है ना प्रधानमंत्री कौन होगा, तो बहुमत दल का नेता प्रधानमंत्री होगा। तो बहुमत दल यानी कांग्रेस, कांग्रेस ने अपना नेता बोला rajiv gandhi, तो rajiv gandhi बन जाते हैं प्रधानमंत्री। और उसी के बाद rajiv gandhi ने जो राष्ट्रपति हैं, राष्ट्रपति महोदय थे यानी जैल सिंह, महामहिम ज्ञानी जैल सिंह, उनको बोला कि अब लोकसभा भंग कर दी जाए और चुनाव कराए जाए। अब लोकसभा भंग होती है, चुनाव कराए जाते हैं। कहा जाता है कि इस चुनाव में इनको एक क्लीन स्वीप जीत मिली थी। क्लीन स्वीप मतलब ऐसी जीत मिली थी कि भारतीय इतिहास में इतनी बड़ी जीत अभी तक किसी पार्टी को, किसी सरकार को और या किसी व्यक्ति को नहीं मिली है। कांग्रेस की कुल 404 अकेले की सीट आती है लोकसभा में, राइट। पूर्ण बहुमत की सरकार बनती है। कहा जाता है इंदिरा गांधी की हत्या को, हत्या के बाद जो सिंपैथी थी वो कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी की तरफ थी, राइट। इंदिरा गांधी की जो छवि थी आ, उसका पूरा फायदा होता है कांग्रेस पार्टी को। rajiv gandhi चुनाव जीतते हैं और देश के सबसे युवा प्रधानमंत्री बनते हैं। अब इनकी छवि कहीं ना कहीं भारत में ऐसी थी कि मतलब राजनीति से बहुत दूर दूर रहने वाले, क्लीन छवि के लोग, है ना, और कहीं ना कहीं एक ऐसे पर्सन जो बहुत ऑनेस्ट है। तो इस तरह की छवि लेके rajiv gandhi की एंट्री होती है as a prime minister of India, Bharat के प्रधानमंत्री बनते हैं।
अच्छा, उस समय एक, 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 एक स्टेटमेंट इन्होंने दे दी थी जिसको अभी तक लोग क्रिटिसाइज करते हैं और कहा जाता है कि जब इंदिरा गांधी की हत्या हुई तो rajiv gandhi ने ऐसा बोल दिया था। उस समय बहुत सारे मूवमेंट्स चल रहे थे, जो सिख लोग हैं वो बहुत तरीके के आंदोलन, हिंदू बनाम सिख और सिख बनाम हिंदू, बहुत सारे जो आंदोलन हैं वो भारत में चल रहे थे। ऐसे में कहा जाता है कि rajiv gandhi ने ये बयान दे दिया था कि जब एक बड़ा पेड़ गिरता है तो भूकंप जैसी चीज़ें, छोटे मोटे भूकंप आ जाते हैं। कहा जाता है कि ये कहीं ना कहीं वॉयलेंस को समर्थन देने वाला स्टेटमेंट था जो उन्होंने दिया। खैर यदि मतलब उस समय को देखें तो भारत ऐसा था कि इंदिरा गांधी की मृत्यु हो चुकी है, जो पंजाब है वहाँ पे कहीं ना कहीं बहुत रोष है, हिंदू बनाम सिख के मूवमेंट चल रहे हैं। ऐसे में एक युवा प्रधानमंत्री जो है 40 साल की उम्र में देश की बागडोर संभालने वाला है। अब उन्होंने क्या-क्या संभाला वो अब हम समझते हैं कि क्या-क्या rajiv gandhi ने as a prime minister of India उन्होंने क्या-क्या चीज़ें करी हैं, इसको समझते हैं। ठीक है, तो 31 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी इन्होंने शपथ ली भारत के प्रधानमंत्री की। अब प्रधानमंत्री के रूप में देखते हैं कि दरअसल इनके क्या-क्या इंपॉर्टेंट काम रहे। अच्छा, पॉलिटी में आपने एंटी डिफेक्शन लॉ के बारे में पढ़ा होगा ना, दल बदल नीति, दल बदल, दल बदल अधिनियम। ये दल बदल अधिनियम कौन सी अनुसूची में है? तो आपने पढ़ा होगा दसवीं अनुसूची। दसवीं अनुसूची दल बदल अधिनियम, इसको भारत में इंट्रोड्यूस करने वाले या संविधान में लाने वाले जो प्रधानमंत्री थे वो rajiv gandhi थे। अब दल बदल यदि थोड़ा सा समझें कि दल बदल क्या है, दल मतलब जो भी आपका पॉलिटिकल दल है, जिस दल से आप चुने गए हैं, क्या आप उसको बदल तो नहीं रहे हैं? तो दल बदल में प्रॉब्लम क्या है? ये तो भाई किसी का विवेकाधीन अधिकार है, जिसमें चाहे उसमें जाए। देखिए यहाँ पे प्रॉब्लम इस बात की है कि जब जनता ने आपको चुना तो जनता ने आपको किसी ना किसी राजनीतिक दल से चुना है। यदि भारत विशेष की बात करें तो हम राजनीतिक दलों को चुनते हैं ना, कहीं ना कहीं जिस मतलब बहुमत वाले दल की सरकार बनती है। ऐसे में यदि कोई किसी व्यक्ति को चुना गया किसी पर्टिकुलर दल से, तो इसका मतलब यहाँ पे जनता ने अपने लोकतंत्र का अभ्यास किया, जनता ने अपनी शक्ति जो स्थानांतरित की किसी पर्सन में, वो उस लोकतांत्रिक शक्तियों का अभ्यास करते हुए उस पर्सन को सौंपी गई। ऐसे में यदि वो दल बदल करता है तो ये कहीं ना कहीं लोकतंत्र की हत्या होती है, ये कहीं ना कहीं लोकतंत्र का अपमान है। और दूसरी जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है स्थिरता, स्थायित्व, है ना। जब लोग पार्टी बदलते रहेंगे तो उसमें कभी भी स्थायित्व नहीं आएगा, और जब तक स्थायित्व नहीं होगा तब तक एक कह लीजिए एक अच्छी सरकार, एक चुनी हुई सरकार या देश के विकास की बात करें तो जब तक उसमें स्थायित्व नहीं होगा, नीतियों में स्थायित्व नहीं होगा, तो देश आगे प्रोग्रेस नहीं कर पाएगा। अब यहाँ पे एक घटना भी घटी थी जिसमें गया राम के पॉलिटिशियन थे जिन्होंने एक ही दिन में छह बार जो है राजनीतिक दलों की अदला बदली की थी, जहाँ से ये टैग आ गया था आया राम और गया राम। ठीक है, तो इन्हीं सारी चीज़ों को देखते हुए दल बदल अधिनियम लाया गया, दसवीं अनुसूची लाई गई, जिसमें ये कहा गया कि यदि आप जिस दल से चुनाव लड़ते हैं यदि आप उस दल को छोड़कर किसी अन्य दल की सदस्यता ले लेते हैं तो आपका जो आ, मतलब जो जो वो है, जो आप चुने गए हैं उसको रद्द कर दिया जाएगा। इसमें बहुत सारी और भी क्लॉज हैं, जैसे कि जब चुनाव होगा सदन में, सदन में जब किसी बिल को लेकर चुनाव होगा और आप विप, विप मतलब होता है वो पर्सन जो आपके दल का नेता होगा, जो बताएगा कि भाई आपको कैसे वोट देना है, क्या वोट देना है, ये सारा कुछ, उसके आ, जो है आदेशों की अवहेलना करते हैं तो अगेन आपके ऊपर एंटी डिफेक्शन लागू होता है। इसमें खास बात यह है कि ये जो एंटी डिफेक्शन है वो चुने हुए सदस्यों पर भी लागू होगा, मनोनीत सदस्यों पर भी लागू होगा, ठीक है। दोनों ही सदस्य जो चुने हुए हैं और मनोनीत हैं, दोनों पे ये जो है एंटी डिफेक्शन लॉ लागू होता है। इसके अलावा इसमें एक खास बात ये भी है कि यदि दो तिहाई लोग पार्टी को छोड़ के किसी और पार्टी में जाते हैं तब ये दल बदल अधिनियम लागू नहीं होता। दल बदल अधिनियम की विशेष पड़ताल करेंगे किसी और सेशन में आपके साथ। अभी जो खास बात है कि rajiv gandhi के शब्दों मतलब कार्यकाल में देखें तो क्या क्या विशेष काम हुए, तो जो दल बदल अधिनियम है वो इनके समय में लाया गया। अब 1990 से इन्होंने ये प्रयास किए कि कैसे न कैसे हमें भारत में एक सद्भाव का, भारत में सहिष्णुता का, कोएग्जिस्टेंस का माहौल लेके आना है, तो इन्होंने यात्राएं करनी शुरू की, ठीक है। जैसे कुछ यात्रा थी इनकी, सद्भावना यात्रा, ठीक है, भारत यात्रा, अभी कुछ दिनों पहले राहुल गांधी कर रहे थे ना भारत जोड़ो यात्रा, तो ये था ये भारत यात्रा। भारत यात्रा की जब इन्होंने शुरुआत की तो इन्होंने चंपारण से, बिहार में चंपारण से एक्चुअली में अपनी भारत यात्रा निकाली। फिर उन्नीस अक्टूबर उन्नीस सौ नब्बे से हैदराबाद के चार मीनार से इन्होंने सद्भावना यात्रा शुरू की, राइट, ताकि जो है भारत को कहीं ना कहीं जो राजनीतिक एकता के साथ साथ भौगोलिक एकता और सांस्कृतिक एकता के सूत्र में पिरोया जाए, भारत में एकता लाई जाए, ठीक है। इसी इनके पीरियड के दौरान, मतलब इनके कार्यकाल में एक केस हुआ था। अभी कुछ दिनों पहले ट्रिपल तलाक का केस आपने सुना होगा, ट्रिपल तलाक का जो मामला चल रहा था उसकी <clears throat> वैसा एक मामला rajiv gandhi के समय चला था, जिसको शाह बानो विवाद कहते हैं, शाह बानो केस कहते हैं। अब शाह बानो विवाद क्या था, कहा जाता है <coughs> सॉरी कि शाह बानो विवाद कहीं ना कहीं ऐसा माना जाता है कि rajiv gandhi की ये वो पॉलिसी थी जिसने कहीं ना कहीं मुस्लिम तुष्टिकरण को किया है, मुस्लिमों को तुष्ट करने का काम किया है, या जो सेक्युलरिज्म का थ्रेड है, जो धर्मनिरपेक्षता जिस पे भारत आपका टिका हुआ है, उस धर्मनिरपेक्षता के बंधन को तोड़ने का काम किया है जो शाह बानो को लेकर rajiv gandhi का स्टैंड रहा। चलो समझते हैं शाह बानो का केस क्या था, बहुत शॉर्ट में देखते हैं कि क्या था शाह बानो का केस। तो देखिए, शाह बानो एक बासठ वर्षीय महिला थी, बासठ वर्ष उनकी उम्र थी। इनके जो हस्बैंड थे वो सुप्रीम कोर्ट के क्या थे, वकील थे, ठीक है। इनके जो अहमद खान इनके पति का नाम था, तो वो सुप्रीम कोर्ट के वकील रहते हैं। अब होता क्या है, कि जो शाह बानो की उम्र रहती है बासठ वर्ष, ऐसे में जो उनके पति हैं वो एक बहुत कम उम्र की लड़की से विवाह करते हैं और विवाह के बाद शाह बानो को घर से निकाल देते हैं। शाह बानो की पांच संतानें भी थीं, तो कुछ समय तक तो ये इनको कुछ आ, मतलब हर्जा खर्चा वगैरह अपनी जो वाइफ थी शाह बानो उनको दिया करते थे अहमद खान। बाद में उन्होंने बोला कि हम नहीं देंगे। अब कुछ पच्चीस रुपए जो है वो अपनी वाइफ को दिया करते थे। अब शाह बानो के लिए वो पच्चीस रुपए इतने कम थे क्योंकि उनको वो पांच बच्चे उनका भी भरण पोषण करना था। इसके लिए वो गुहार लगाती हैं इंदौर हाई कोर्ट में और कहती हैं कि इस राशि को बढ़ाया जाए। इंदौर हाई कोर्ट ने ये बात मान ली। इस चीज़ को चैलेंज किया, इस पूरे मुद्दे को चैलेंज किया सुप्रीम कोर्ट में शाह बानो के पति ने। अब वहाँ पे उन, उनका जो आ, मतलब जो स्टेटमेंट था वो इस बात पे था कि यदि हम मुस्लिम लॉ की बात करें, मुस्लिम पर्सनल लॉ की बात करें, तो जो हस्बैंड को यानी जो पति को अपनी वाइफ को हर्जा खर्चा देना होता है वो सिर्फ तलाक, जो तलाक के मुद्दत वाला जो ड्यूरेशन होता है उसी में देना होता है। कहा जाता है कि जब तलाक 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 तीन बार रिसाइट कर देते हैं तो तलाक हो जाता है और तलाक हो जाने के तीन महीने तक का जो है ग्रेस पीरियड रहता है, उसके बाद जो वाइफ हैं वो अपना शादी वगैरह कर सकती हैं। तो उसी पीरियड में यदि वाइफ के पास पर्याप्त सोर्स ना हो तभी तब तक हम देंगे, और अगर महिला प्रेग्नेंट है तो जब तक उसकी प्रेगनेंसी ना हो जाए तब तक खर्चा खर्चा देना है। उसके बाद इसको देने का जो मतलब हस्बैंड है उसके ऊपर कोई भी ड्यूटी नहीं है, कोई भी ऑब्लिगेशन नहीं है। अब क्योंकि हिंदू कोड बिल तो पहले से है, मुस्लिमों को लेके तो ऐसा कुछ भी था नहीं। सुप्रीम कोर्ट ने एक अपना ऐतिहासिक फैसला सुनाया। उसमें उन्होंने बोला, सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा, ये एक संवैधानिक बेंच बनती है, संवैधानिक बेंच ने जो उस समय डी वाई चंद्रचूड़ जज रहते हैं उन्होंने फैसला दिया कि ये जो मुद्दा है ना, जो वाइफ को हर्जा खर्चा देने की बात है, ये किसी धर्म का मुद्दा नहीं है, ये हस्बैंड के ऊपर ड्यूटी है कि उसको ये देना ही देना होगा, ये आपको देना ही पड़ेगा, राइट। तो इस इस कंडीशन में क्या होती है, शाहबानो की जीत हो जाती है कि हाँ भाई आपको देना पड़ेगा। अब जैसे ही ये मुकदमा सामने आता है, जैसे इसका निर्णय सामने आता है, पूरे इंडिया में जो मुस्लिम कम्युनिटी थी या कह लीजिए पूरे भारत के लोग दो भागों में बढ़ जाते हैं। किसी ने तो इस फैसले का स्वागत किया, किसी ने बोला कि हाँ ये इस तरह की जो चीज़ें हैं या जो सद्भावना है वो भारत में बनी होनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने इवन सरकार को ये भी कहा कि जल्द से जल्द सरकार समान नागरिक संहिता लाने के डायरेक्शन में भी कहीं ना कहीं काम करे। बट इसको लेके जो मुस्लिम लोग थे उनमें आउटरीच आ गया ये कह के कि जो सरकार है वो हमारे निजी मुद्दे में, हमारे व्यक्तिगत मुद्दे में वो इंटरफेयर कर रही है, या जो सुप्रीम कोर्ट है वो हमारे व्यक्तिगत मुद्दे में जा रही है। कहीं ना कहीं इस चीज़ से सरकार भी आपकी परे नहीं रही। rajiv gandhi सरकार के जो गृह मंत्री थे उन्होंने इस पूरे फैसले का बहुत स्वागत किया, इस समर्थन में भाषण भी दिया इसके समर्थन में। वहीं कुछ और नेता भी थे जो इसका विरोध कर रहे थे।
अब कहा जाता है कि rajiv gandhi भी सुप्रीम कोर्ट के फैसले से संतुष्ट थे, लेकिन उस समय तक जब तक ये मुद्दा चलता तब तक भारत में बोफोर्स जो घोटाला है वो हो चुका था। rajiv gandhi की छवि कहीं ना कहीं धूमिल हो रही थी। अब जो उनके वित्त मंत्री हुआ करते थे वीपी सिंह, उनको लेके कुछ मनमुटाव हो गए थे rajiv gandhi सरकार में। rajiv gandhi को कुछ उन्हीं के जो नेता हैं उन्होंने सलाह दी कि उन्हें इस फैसले के अगेंस्ट संसद में बिल लाना चाहिए। अब ऐसे में एक बिल लाया गया, बिल लाके सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को बदल दिया गया, जिसमें ये दो तिहाई, मतलब दो तिहाई बहुमत से इस बिल पास को पास किया गया, जिसमें ये था कि हाँ तलाक के बिद्दत, जो तलाक के मुद्दत है ना, उसी ड्यूरेशन में जो हस्बैंड है उनको आ, क्या कहते हैं, जो हर्जाना है अपनी वाइफ को देना होगा। कहा जाता है शाह बानो सारे न्यायालयों से भी लड़ते हुए राजनीति से हार जाती हैं और शाह बानो का जो एलिमिनी का छोटा सा एक अमाउंट था हर्जे खर्चे का, वो जीत हार जाती हैं। तो कहीं ना कहीं देश की महिलाओं की हार, और ये भी कह सकते हैं धर्म बनाम राजनीति में कहीं ना कहीं धर्म की जीत हो गई। और कहा जाता है राजनीति का कोई धर्म नहीं होता, बल्कि धर्म की ही राजनीति होने लग जाती है। तो बिल्कुल वही पूरा मुद्दा था शाह बानो विवाद में। इसी को कहा जाता है मुस्लिम तुष्टिकरण की नीति। अब उस समय ऐसा भी हो रहा था कि रामायण सीरियल दिखाए जा रहे थे, राम रामचरितमानस को लेके लोगों में आस्थाएं बढ़ रही थी। अब एक तरफ तो उन्होंने हिंदू अपीजमेंट का काम किया, उसी समय आपको जो फेमस बाबरी मस्जिद के बारे में आपने सुना होगा, जहाँ पे राम जन्मभूमि को लेके विवाद चल रहा है, उस समय एक, एक, एक तरफ तो उन्होंने मुस्लिमों को खुश करने के लिए काम किया। कहा जाता है कि राम जन्मभूमि में लगा हुआ ताला था, जिसको लेकर कोर्ट ये सरकार से बोलती है कि यदि इस चीज़ को लेके कोई प्रॉब्लम ना हो तो मंदिर के द्वार खोले जाएं, ताला खोला जाए। लेकिन rajiv gandhi ने हाँ हाँ बोल के वहाँ पे ताला खुलवा दिया, मंदिर का मतलब जो शिलान्यास है वो करा दिया। कुछ दिनों पहले जब राम जन्मभूमि को लेके यूपी में काम हो रहा था तो इसी चीज़ को लेके पूरा मुद्दा हो रहा था कि नहीं नहीं जो शिलान्यास है ये तो पहले हो चुका है और ये rajiv gandhi ने किया था। तो खैर इसी को तुष्टिकरण कहा गया rajiv gandhi का कि एक बार शाह बानो के केस जहां से इन्होंने मुस्लिम अपीजमेंट किया और एक बार मंदिर वाला मुद्दा, अयोध्या मंदिर वाला राम जन्मभूमि वाला जो विवाद है वहां से इन्होंने हिंदू तुष्टिकरण की नीति अपनाने का काम किया, शिलान्यास किया मंदिर का, राइट। तो ये था ये वाला मुद्दा जो है शाह बानो केस। इसके अलावा अगर हम देखें rajiv gandhi के कामों के बारे में, तो जो देश में कलर टीवी का आना हुआ, तकनीकी का इतना ज़्यादा विकास हुआ, टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन हुआ, ये इन्हीं के समय में हो रहा है। तो एयरलाइंस की बात कह लीजिए, कंप्यूटर की बात कह लीजिए, ये सब बढ़ाने में इनका योगदान रहा। और उस समय जो इंडिया है, इंडिया में लाइसेंस और कोटा राज बहुत ज़्यादा प्रिविलेंट थे, इसी वजह से कहीं ना कहीं जो, जो निजी व्यापार था वो हतोत्साहित होता था। rajiv gandhi ने पूरी कोशिश की ये जो लाइसेंस और कोटा राज है, टैरिफ दरें इनको कम करने में। इसके अलावा भारत में शिक्षा व्यवस्था को और सुदृढ़ और प्रगाढ़ करने के लिए इन्होंने जवाहर नवोदय विद्यालयों की शुरुआत की उन्नीस सौ छियासी से, जिसमें रेजिडेंशियल यानी आवासीय विद्यालय की सुविधा दी गई छठवीं से बारहवीं तक के जो मेधावी बच्चे हैं और जिनके पास संसाधनों का अभाव है, राइट। इन्हीं के समय अभी हमने देखा कुछ समय पहले अभी हमारे पास नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई है, तो जो पुरानी शिक्षा नीति थी उन्नीस सौ छियासी में, वो राष्ट्रीय शिक्षा नीति, उसकी घोषणा भी rajiv gandhi के समय पे हुई थी। इसके साथ साथ भारत में पंचायतों को लेकर एक आपको याद होगा जवाहरलाल नेहरू में हम लोगों ने बात की थी बलवंत राय मेहता समिति की, फिर अशोक मेहता समिति जो जनता पार्टी के समय आई, दोनों के प्रयास इतने सफल नहीं हुए। पुनः rajiv gandhi ने एल एम सिंघवी कमेटी बनाई थी for the, for the creation of panchayat, जहाँ पे एल एम सिंघवी समिति ने rajiv gandhi को ये रिकमेंडेशन दी थी कि पंचायतों को संघ के अधीन ला दिया जाए, राइट। तो हालांकि जो एल एम सिंघवी कमेटी है उसी ने कहीं ना कहीं rajiv gandhi को ये भी सिफारिश की थी कि पंचायतें तब तक काम नहीं कर पाएंगे जब तक आप उनको संवैधानिक दर्जा नहीं दे देते, संविधान में उनको स्थान नहीं दे देते। तो इसी कमेटी की सिफारिश पे rajiv gandhi संसद में संशोधन अधिनियम लेके आते हैं पंचायतों को लाने के लिए, यद्यपि वो पास नहीं हो पाता। बाद में हम देखेंगे आने वाले समय में कि जब वो 1992 में तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन डाल के फिर उसको संविधान में जोड़ा गया। बहरहाल संविधान में पंचायतों को लाने की जो सबसे पहली कवायद है वो मिस्टर rajiv gandhi द्वारा ही, माननीय rajiv gandhi द्वारा ही की गई है। rajiv gandhi के कार्यकाल को बेसिकली हम विदेश नीति में देखें तो विदेश नीति में इनका जो काम रहा है, विदेश नीति में जो जो भी इन्होंने योगदान दिया है वो बहुत क्रूशियल माना जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट माना जाता है। और ख़ास तौर से यदि सैन्य कार्यवाहियों को लेके देखें, है ना, कुछ जो इतिहासकार हैं या कुछ जो संविधान विशेषज्ञ हैं वो इन कार्यवाहियों को बहुत मतलब एक तरीके से ऐसा मानते हैं कि कहीं ना कहीं जो भारत की नीति थी वो नैम की जो पॉलिसी है या जो हमारी पंचशील की नीति है जहाँ पे हम सह अस्तित्व को मान्यता देते हैं उसके खिलाफ थी। कहीं ना कहीं आप दूसरे देश की संप्रभुता में हनन कर रहे हैं। तो कुछ लोगों का ये मानना होता है कि rajiv gandhi के किए गए विदेश नीति में जो काम है वो कहीं ना कहीं उनके बोल्ड डिसीजन को बताते हैं। खैर क्या थे जरा एक एक करके समझते हैं। देखिए 1986 में हमारा पड़ोसी देश है, बहुत पड़ोसी नहीं, एक्सटेंडेड पड़ोसी सेशल्स। सेशल्स में वहाँ के जो राष्ट्रपति थे अल्बर्ट रेने, अल्बर्ट रेने का जो है विरोध हो रहा था, अल्बर्ट रेने का विरोध हो रहा था वहाँ पे, आ, मतलब उनके उनका तख्ता पलट करने की कोशिश हो रही थी। ऐसे में जो अल्बर्ट रेने हैं उन्होंने rajiv gandhi से सहायता मांगी। कहा जाता है rajiv gandhi ने अपनी नौसेना भेज दी थी सहायता के लिए, सेशल्स के राष्ट्रपति की सहायता के लिए। बहरहाल जो उनका तख्ता पलट था वो रुक जाता है जब हस्तक्षेप होता है भारत का, तो जो तख्ता पलट था वो वहाँ पे रुक जाता है और इसको ऑपरेशन फ्लावर्स ब्लूमिंग कहा गया। ठीक है, ऑपरेशन फ्लावर्स ब्लूमिंग सेशल्स में जब rajiv gandhi ने अपनी नौसेना भेजी। इसके अलावा देखिए उन्नीस सौ सतासी ऑपरेशन राजीव, यहाँ पे क्या था कि जो सियाचिन ग्लेशियर में एक विवादित जगह थी जिसको पाकिस्तान ने कब्जा कर रखा था, तो उसको फिर से भारत में मिला लिया गया। कायदे से उसका नाम था कायद पोस्ट, कायद पोस्ट को भारत में मिला लिया गया था। ठीक, अब इसके बाद क्या होता है, जैसे सेशल्स है वैसे ही मालदीव में तख्ता पलट हो रहा था। 1988 में मालदीव में तख्ता पलट की कोशिश हो रही थी, सैन्य तख्ता पलट की कोशिश हो रही थी। ऐसे में मालदीव के राष्ट्रपति थे मौमून अब्दुल गयूम, इन्होंने फिर से rajiv gandhi से हेल्प मांगी। जैसे सेशल्स में हेल्प की वैसे ही आपके मालदीव में भी हेल्प की, भेज दी अपनी सेना, 1500 सैनिक भेजे और तख्ता पलट को वहाँ पे दबा दिया गया। तो आप देख रहे हैं कि इसी वजह से कहा जाता है कि मतलब कुछ लोग ये भी कहते हैं कि ये कहीं ना कहीं जो दूसरे देश की संप्रभुता है या जो दूसरे देश की अपनी पॉलिसी है उसमें कहीं ना कहीं दखल अंदाजी है। खैर जो भी है, ये rajiv gandhi का कुछ लोग बोल्ड डिसीजन भी मानते हैं। और बात करें तो कहा जाता है न्यूयॉर्क में उस समय संयुक्त राष्ट्र महासभा का पंद्रहवां जो है सत्र बुलाया गया, उसमें गांधी यानी rajiv gandhi जाते हैं। इस जो इन्होंने वहाँ पे अपना वक्तव्य दिया इसको कहते हैं action plan for ushering, action plan for ushering. इसमें rajiv gandhi ने बोला कि इस पूरे वर्ल्ड को एक्चुअली पीसफुल होने के लिए ज़रूरी है कि परमाणु रहित किया जाए। rajiv gandhi ने अपने वक्तव्य में ये चीज़ कही कि विश्व को परमाणु हथियार मुक्त करना प्राथमिकता होनी चाहिए। इन्होंने स्पष्ट अपनी जो आ, मतलब विचार है उसको रखे परमाणु हथियारों को लेकर। हाँ, लेकिन ये ज़रूर कहा कि जैसे पहले ये होता था ना कि विकसित देश कहते थे कि जितने भी लोग हैं जो पांच परमानेंट मेंबर है बस उन्हीं के पास आपके न्यूक्लियर वेपन्स रहेंगे, बाकी जगह उसका प्रोलिफरेशन नहीं होगा। और एक बार जब विकसित देशों को ये विश्वास हो जाएगा कि सब लोगों ने न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन करना रोक दिया तो वो भी अपने हथियारों को डिसमेंटल कर देंगे। ऐसे में rajiv gandhi का ये तर्क था, ये पक्ष था कि नहीं नहीं, सबको एक साथ ही डिसमेंटल करना चाहिए। We can not trust anyone in the international politics. ये जो है फेमस कोट है कि no one is a stable friend, no one is a permanent friend और no one is a permanent enemy. कोई भी स्थायी दोस्त नहीं है और कोई भी स्थायी शत्रु नहीं है। खैर ये 1986 में जो इन्होंने अपना न्यूयॉर्क में भाषण दिया उसके बारे में है। इसके बाद देखिए जो मेन चीज़ है वो है L T T E, Liberation Tigers of Tamil Eelam. यहाँ पे श्रीलंका में हुआ rajiv gandhi का जो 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 rajiv gandhi के एक्शन थे, जरा इसको समझते हैं। कहा जाता है ये लिट्टे विवाद ही था, ये लिट्टे ही मूवमेंट ही था जिसने rajiv gandhi की हत्या भी हो गई। क्या था लिट्टे मूवमेंट? देखिए अगर श्रीलंका की बात करें तो थोड़ा मैप में देखेंगे, देखिए यहाँ पे खाली जगह है तो यहाँ पे देखिए जैसे मान लो ये श्रीलंका का मैप है इस तरीके से, जैसा बन रहा आप मान के चलिए श्रीलंका ही है, तो ये जो जाफना यानी जो उत्तर वाला रीजन है, नॉर्थ वाला ये जो रीजन है, यहाँ पे तमिल लोग ज़्यादा थे।
ठीक है, यहाँ पे रहने वाले लोग तमिल थे। बाकी की बात करें पूरे श्रीलंका की, तो बाकी जगह पे जो रहने वाले लोग थे ये ये लोग सिंहली थे, सिंहली थे और सिंहली अभी भी सिंहली हैं। तो यानी दो लोग श्रीलंका में रह रहे हैं, तमिल और सिंहली। कहा जाता है कि जब ब्रिटेन भारत में आया तो धीरे धीरे उसने श्रीलंका की तरफ जब अग्रसर हुआ तो आपको पता है कि ब्रिटेन में अकेले नहीं आए थे, उनके साथ ईसाई मिशनरी आया करते थे। अब ईसाई मिशनरियों का, का क्या काम होता था कि कहीं ना कहीं जो ईसाई धर्म है उसके प्रति लोगों को जागरूक करना। तो ईसाई मिशनरी जब श्रीलंका गए तो श्रीलंका में बेसिकली वो इस नदर्न पार्ट में ही रहे, जाफना वाले जो प्रोविंस है वहीं पे थे। तो जब ये लोग मिशनरी वहाँ गए तो तमिल लोग जो है कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा शिक्षित हो गए, अंग्रेजी भाषाएं आ गई, ये लोग और शिक्षित हो गए। अच्छा, खास बात यह है कि तमिलनाडु मतलब आपके श्रीलंका में बात करें तो सिंगली और तमिल में बहुसंख्यक और अल्पसंख्यक देखें तो सिंगली आपकी बहुसंख्यक है, बहुसंख्यक मतलब संख्या में ज़्यादा है, और वहीं आपके तमिल की बात करें तो ये संख्या में कम है। ठीक, खैर जो जब ब्रिटेन के ईसाई मिशनरी आए तो जो आ, मतलब उत्तर वाले थे, तमिल लोग थे, वो तो खूब पढ़ लिख गए। अब जब पढ़ लिख गए, उनको अंग्रेजी भाषा का ज्ञान हो गया, तो कहीं ना कहीं उस समय जितनी भी नौकरी वगैरह थी, जो की पोस्ट थे, उन सब जगह पे तमिल ही तमिल हो गए, सिंगली का कोई भी लेना देना नहीं था। अब होता क्या है, 1948 में जब श्रीलंका आज़ाद हो जाता है, ब्रिटेन सरकार चला जाता है, कहीं ना कहीं ब्रिटेन की हर जगह यही पॉलिसी रही कि जहाँ जहाँ वो जैसे छोड़ के गया वहाँ पे जो विवाद है वो वैसा का वैसा बना है। ठीक, तो जब यहाँ से ब्रिटेन की आज़ादी होती है तो सिंहली और तमिल दो लोग बचते हैं आपके श्रीलंका में। ऐसे में वहाँ पे संविधान लाया गया, वहाँ पे कुछ नियम बनाए गए और उसमें सिंहली बहुसंख्यक जो लोग हैं उन्होंने सिंहली जो भाषा है उसको प्रोमिनेंट कर दिया, उनकी भाषा को उन्होंने स्टेट लैंग्वेज डिक्लेयर कर दिया। अब ऐसे में क्या होता है कि जो तमिल लोग जिनको इंग्लिश आती थी और जो संख्या में कम थे उनकी कहीं से कहीं तक कोई सुनवाई नहीं थी। सिंगलियों के लिए ऐसा भी कहा जाता है कि उन्होंने तमिल लोगों के खिलाफ बहुत सारी एट्रॉसिटीज़ करनी शुरू कर दी। ऐसे में जो तमिल लोग थे वो भाग भाग के भारत की तरफ आते हैं, तो जो पास में ही आपका तमिलनाडु है उन लोगों की सिंपैथी इन लोगों के साथ जुड़ने लग गई थी और कई सारे मूवमेंट, कई सारे फ्रंट खड़े हो गए थे इन सिंगलियों का निपटाना करने के लिए या सिंगलियों से लड़ने के लिए। उन्हीं में से एक फ्रंट था आपका लिट्टे, जिसका नेता था प्रभाकरण। ठीक, अब इस ड्यूरेशन में होता क्या है कि जो तमिलनाडु की जो सरकार थी उसने भी rajiv gandhi पे ये दबाव डालना शुरू किया। और भी जो सरकार के लोग थे उन्होंने कहा कि अब जो है सरकार को बोलना चाहिए, यहाँ पे मध्यस्थता करनी चाहिए। खैर rajiv gandhi ने एक बार अपना पीसफुल मिशन वहाँ पे भेजा जहाँ पे जो तमिल लोग हैं उनकी हेल्प हो सके। इसको श्रीलंका वालों ने एज इट इज़ लौटा दिया। कहा जाता उस समय rajiv gandhi ने कड़े शब्दों में ये बोल दिया था कि अब हम दोबारा फिर से चीज़ें भेज रहे हैं अपने लोगों के लिए, तमिल लोगों के लिए, अगर ऐसे में श्रीलंका आर्मी उसको रोकती है तो ये हस्तक्षेप माना जाएगा और युद्ध की चुनौती मानी जाएगी। बहरहाल तमिल समस्या को निपटाने के लिए rajiv gandhi ने जो श्रीलंका के समय के प्रधानमंत्री थे जयवर्धने, इन दोनों ने मिलके जो तमिल अकॉर्ड है जो उसको साइन किया, उसमें यह कहा गया कि तमिल को भी उनके राइट्स दिए जाएंगे, उनको अधिकार दिए जाएंगे। इसके इसके साथ साथ उन्होंने ये कहा कि जो लिट्टे के लोग हैं वो अपना जो मूवमेंट वगैरह है वो छोड़ देंगे। अब इससे दोनों में रोष हुआ, कहीं ना कहीं श्रीलंका के लोगों ने उसको अपने आंतरिक मामले में हस्तक्षेप माना और कहीं ना कहीं लिट्टे के लोगों को लगा कि rajiv gandhi ने उस तरीके से हमारा समर्थन नहीं किया जैसा समर्थन हमें चाहिए था। और यही रीज़न बनता है, अभी हम आगे देखेंगे rajiv gandhi के असैसिनेशन का। तो ये तो लिट्टे का मुद्दा। इसके अलावा देखिए जब इंदिरा गांधी की सरकार थी तो हर मंदिर साहब पे जो ऑपरेशन ब्लू स्टार हमने आपने पढ़ा था, उस चीज़ के काउंटर में rajiv gandhi लेके आते हैं operation black thunder. Operation black thunder में क्या था कि जो ऑपरेशन ब्लैक थंडर में जो हर मंदिर साहब में प्रॉब्लम्स हो गई थी, हर मंदिर साहब में जो भी एट्रॉसिटीज़ हो गई थी, उसको काउंटर करने के लिए फिर आ, ये चीज़ लाई गई आपका ये स्वर्ण मंदिर में जो भी प्रॉब्लम्स हो गई थी उसको फिर से रिपेयर करने के लिए, स्वर्ण मंदिर को हथियारों और बंदूकों से पूरी तरीके से खाली कराने के लिए ऑपरेशन ब्लैक थंडर लाया गया था। इसके अलावा जो गांधी जी का मतलब rajiv gandhi का जो प्रधानमंत्री काल है उसमें अगर हम देखें तो नॉर्थ ईस्ट में भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो रहे थे। नॉर्थ ईस्ट मतलब पूर्वोत्तर भारत की अगर हम बात करें तो वहाँ पे मिजो नेशनल फ्रंट कहीं ना कहीं मिजोरम आज़ादी की बात करने लगा था कि स्वतंत्र मिजोरम हमको चाहिए। ऐसे में आपको अगर थोड़ा सा नॉर्थ ईस्ट का अगर हम समझ रहे हो तो पहले तो कहीं ना कहीं सबके सब असम में ही आया करते थे, ठीक है। तो उन्नीस सौ सतासी में इस समस्या का समाधान किया गया और मिजोरम और अरुणाचल को राज्यों का दर्जा भी rajiv gandhi के समय दिया गया, जब जो कि पहले क्या थे, केंद्र शासित प्रदेश यानी यूटीज थे। तो खास खास बात अगर हम विदेश नीति में देखें तो सेशल्स में सेना भेजना, मालदीव में सेना भेजना, इन दोनों जगह पे तख्ता पलट को रोकना। इसके साथ साथ जो हमारी आ, पाकिस्तान मतलब जो पाकिस्तान ने कायद पोस्ट को हथियार लिया था सियाचिन ग्लेशियर में, उसको वापस ले, से लेना, परमाणु हथियारों पर उनकी मुखरता, इसके साथ साथ जो श्रीलंका वाला जो लिट्टे मूवमेंट था वहाँ पे, फिर इसके बाद ऑपरेशन ब्लैक थंडर और इसके साथ साथ जो मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश को राज्य का दर्जा देना, इनके कुछ प्रमुख कामों में से एक है। टेक्नोलॉजी के लिए तो इनको बहुत श्रेय जाता है, I C O, I S D, S T D, P C O, ये सब का जो दौर है वो rajiv gandhi के समय ही कलर टीवी का प्रचलन, राइट। अब होता क्या है, rajiv gandhi की हत्या हो जाती है। तो हत्या की प्लॉटिंग क्या थी, कैसे हत्या हो गई, तो कहा जाता है कि जो ये अपनी लास्ट बैठक कर रहे थे, सार्वजनिक बैठक, एक्चुअली चुनावों का प्रचार का दौर चल रहा था, चुनाव प्रचार होने लग गए थे भारत में, पुनः चुनावों की घोषणा हो गई थी और इस समय rajiv gandhi कई मुद्दों में घिर चुके थे।
बोफोर्स घोटाला का एक मुद्दा था, वीपी सिंह कहीं ना कहीं मुखर हो रहे थे, मुस्लिम तुष्टिकरण के इनके ऊपर आरोप लग रहे थे। कहा जाता है राजनीति में बहुत नए थे तो परिपक्व राजनीति देखने को नहीं मिलती और युवा थे तो बहुत स्पॉन्टेनियस जो है डिसीजन ले लिया करते थे। तो खैर आखिरी जो इनकी बैठक है मद्रास में उन्नीस सौ इक्कीस मई उन्नीस सौ इक्यानवे मद्रास वर्तमान चेन्नई में एक गांव था है श्री पेरम्बदूर में हुई थी, ठीक है, जहां ये लोकसभा में कांग्रेस उम्मीदवार के लिए जो है प्रचार कर रहे थे। कहा जाता है रात के करीब दस दस बजे का समय था जहां एक महिला इनके पास आती है, बाद में इस महिला की पहचान की गई जिनका नाम था थेनमोझी राजरत्नम। तो इस महिला ने ये लिट्टे की मेंबर कही गई कि इन्होंने अपने पोशाक के अंदर अपने ड्रेस के नीचे आरडीएक्स को हाइड किया हुआ था और ये उनको ग्रीट करने के लिए स्टेज पे पहुंचती हैं और जैसे ही झुकती हैं इन्होंने जो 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 इसने बांध के रखा था, जो महिला ने पूरा छुपा के रखा था आरडीएक्स, उसको विस्फोट कर दिया और इस विस्फोट में महिला की भी और rajiv gandhi की भी मृत्यु हो जाती है, असैसिनेशन हो जाता है। और एक्चुअली इसने बेल्ट में एक्चुअली भरा हुआ था जो आरडीएक्स, तो उसमें विस्फोट होता है और विस्फोट होने के बाद केस चलना शुरू होता है, बहुत सारे लोग कल्प्रिट बनाए जाते हैं। खैर बाद में आ, मतलब करीब सौ लोगों के करीब गिरफ्तारी हुई, तो बाद में से छट के उसमें से कुछ ग्यारह लोग बचे। लास्ट में कुछ छः सात लोग हैं जिनको पहले फांसी की सज़ा दी गई, बाद में उस फांसी की सज़ा को कन्वर्ट करके कहीं ना कहीं इनको रेमिशन दिया गया, मतलब कहीं ना कहीं जो इनकी सज़ा है उसको उम्र कैद में बदल दिया गया। अच्छा, अभी हाल में क्या हुआ कि सुप्रीम कोर्ट ने ये जो छः आरोपी थे जो rajiv gandhi हत्यारे माने जाते हैं उनको रिहा कर दिया है। और एक्चुअली अगर हम सोचें, मतलब पढ़ें या समझें कि किस आर्टिकल के थ्रू किया गया, तो एक्चुअली ये जो पूरा मुद्दा था ये तमिलनाडु से शुरू हुआ, जहाँ पे तमिलनाडु सरकार ने तमिलनाडु के राज्यपाल को ये सिफारिश की कि जो rajiv gandhi के हत्यारे हैं उनको लेकर, उनको छोड़ने को लेकर जो है आप राज्यपाल कुछ ना कुछ एक्शन लें, क्योंकि उन्होंने लंबा समय अपना जो है जेल में बिता दिया है। खैर राज्यपाल ने तो इस पर जब एक्शन नहीं लिया तो कुछ दिनों पहले अभी सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में ग्यारह जो है इसमें तीन दशक से अधिक समय से आजीवन के कारावास जो लोग काट रहे थे, जो उनके छः कल्प्रिट्स थे, उनको रिहा कर दिया है। कहा जाता है इसमें सुप्रीम के कोर्ट ने अनुच्छेद 142 का अभ्यास किया। अनुच्छेद 142 यदि आप समझ रहे हो तो ये वही अनुच्छेद है जिसमें ये कहा जाता है कि किसी महत्वपूर्ण फैसले को लेने के लिए या संपूर्ण न्याय करने के लिए अगर सुप्रीम कोर्ट चाहे तो किसी भी डिक्री वगैरह को चेंज कर सकती है। बहरहाल सुप्रीम कोर्ट ने इसका यूज़ किया और इनको रिहा कर दिया है। खैर अगर हम rajiv gandhi के योगदान की बात करें तो कहीं ना कहीं इंटरनेट के क्षेत्र में, प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में, चाहे नवोदय विद्यालय को लेकर हो या एजुकेशन पॉलिसी को लेकर है या लाइसेंस कोटा राज खत्म करने को लेकर के है, तो इसमें इनका योगदान सराहनीय है। और।
इसके बाद rajiv gandhi की हत्या, और rajiv gandhi की हत्या के बाद हम एंटर कर जाएंगे अगले प्रधानमंत्री के ओर। अगले प्रधानमंत्री कौन है भारत का, उसको जानेंगे अगली कड़ी में और उसके बाद समझेंगे कि उन्होंने भारत का विकास किस तरीके से किया। यानी ये वो दौर है जहाँ पे पंचायतों को संविधान में लागू करने की भी बात कर ली गई, दल बदल ला दिया गया, एक पूर्ण बहुमत की सरकार भी बन गई। बहुत सारे दौर भारत ने देख लिए। अब आगे हम धीरे धीरे बढ़ रहे हैं आपके एलपीजी रिफॉर्म्स की तरफ। अब आने वाले समय में हम देखेंगे कब जो है एलपीजी रिफॉर्म आया और उसके बाद भारत किस तरीके से मूव किया, और बहुत जल्द हम पहुंच जाएंगे आज के भारत यानी 2023 में भारत अब अपनी यात्रा को आगे कैसे लेके जाएगा। कहा जाता है कि जब आपको आगे जाना हो, आगे की चीज़ें देखनी हो, तो बहुत ज़रूरी है कि आगे बढ़ने के लिए, आगे दौड़ने के लिए एक कदम पीछे की ओर खींचा जाए। इसीलिए हम भारत के विकास की यात्रा को बिल्कुल जीरो से आपके साथ लेके चल रहे हैं, ताकि आप एक समझ बना सकें कि भारत में चाहे अर्थव्यवस्था हो, चाहे राजनीतिक व्यवस्था हो, चाहे धर्म से लेके जुड़े हुए बातें हों, समाज की लेकर जो, जो जुड़ी हुई चीज़ें हैं, वो कैसे कैसे शिफ्ट हो रही है, कैसे कैसे आगे बढ़ रही है। तो आज की क्लास से बस इतना ही, फिर आपसे मिलना होगा एक नए प्रधानमंत्री के साथ। Keep revising, keep reading. Thank you so much for joining.